प्रतिष्टा के लिए करोड़ो रूपे खर्च के लिए करोड़ो रूपे खर्च करेंगे प्रतिष्टा के लिए प्रतिष्टा के लिए करोड़ो रूपे खर्च करेंगे इसी दोरान पुलिस कर्मी आने जाने वाले वाहनों की तलाशी लिए रहे हैं ताकि चुनाओं में किसी भी प्रकार की कोई गरबड़ी ना हो हम सामाच को यह बताना चाहते हैं कि पुलिस कर्मी हमेशा से अपनी ड्यूटी बाग खुबी निवाते हैं बस हमें खुद आगे बढ़कर उनकी छबी की प्रशेंशा करनी चाहिए ताकि पुलिस के उपर जो भ्रस्चाचार वा अन्य आरोप लगते हैं उससे कहीं न कहीं हमारे इन जवानों को निजात मिल सके अकसर राजनेता चुनाओ जीतने के बाद ना पुलिस कर्मियों को याद करते हैं और ना ही उनके करतब्यों को याद करते हैं बस मौका मिलते ही वह इन जवानों को अपनी सुरक्षा के लिए अपने घर के बाहर या अपने वाहनों मे इनको तैनात कर देते हैं जबकि जिस तरह से पुलिस कर्मी अपनी ड्यूटी निबा रहे हैं उसी तरह से चुनाओ जीतने के बाद आज नेताओं को भी अपना फर्जबा खुबी निबाना चाहिए अपरता साथ में ड्यूटी करना परते है वहनों को रोकते हैं असमें खुछ वहन नहीं है जिनको संदिक हो रोबते है तलाश लेते लबगुल कितने लोग आते हैं पर हम सार यह जवान हैं दो डेलो तेर्थनगरी उंकारिश्वर के निकट ग्राम पंचाट कोठी के अंतरगत ग्राम गुंजारी पुनरवास में गनीशनगर से गुंजारी तक लोक निर्मान विभाग द्वारा एक करोड 93 लाग की लागत से तीन किलो मेटर का डामर रोड बनाया गया है बताया जा रहा है कि इस मार्क की शमता 8 टन की है लेकिन इस मार्क पर रोजाना 30-30 टन से दिखके वाहन चल रहे हैं रोड की गारंटी भी चालू हो गई है लेकिन इस मार्क पर से रोजाना गित्टी एवं रेती के बड़े बड़े डंपरवा ट्राले निकाले जा रहे हैं इसी दोरां ग्राम गुंजारी में सेल्दा पवार प्लांट कमपनी के दोरा इंटेक वेल का काम जोरो पर चल रहा है जिसमें प्रति दिन यहां कहीं वहन सरपट सरपट दोड़ते हुए नजर आ रहे हैं भले ही शासन किसानों के हित में योजनाय लागू करवा दे पर प्रशासनिक नुमाइंदों के साथ व्यापारी शासन को प्रति दिन लाखों रुपे का चूना लगा रहे हैं प्रशी उपज मंडी के सदस्त प्रति निधी किशोर खाती ने मीडिया से चर्चा करते वक्त आरूप लगाया है कि प्रबंदन की बाहर दुकाने लगवा कर प्रति दिन पांस से दस ट्रक माल रखकर मंडी टेक्स चोरी करवा रहे हैं वही पूर में भी मंडी प्रति निधी के द्वारा भुपाल मंडी वोट को शिकायत की गई थी जिससे नाराज व्यापारियों ने उन्हें जान से मानी की धमक्याबी दी थी जिसकी रिपोर्ट भी थानत तराना में दर्ज है इसके चलते क्रशी उपस मंडी के भावंतर योजना का लाव लेने गए किसानों पर भी घोटले बाजी का साया मंडरा रहा है जहां बड़े तोल काटे से 500 ग्राम अनाज तो छोटे तोल काटे से 1 किलु अनाज प्रतिक 90 किलो काटा जा रहा है आए दिन नाराज किसान हंगामा करते हैं तो किसानों को वही पर समझा दिया जाता है और बाद वहीं खत्म कर दी जाती है किसान जाएगा उसको सुधार हो जाएगा जाता हूं मंडी सचीव के मंडी अधिकारी के पार तो मेरे को अकेले बोलते हैं कि जहाँ तुम्हारा सुधार कर दिया जाएगा दावत खेडी के निवासी एक सामाजी कारिकरम में शामिल होने आये थे और भैसरोत किसी से मिलने जा रहे थी दो पहर करीब दो बच कर 30 मिनिट पर इनका वाहन भैसरोत से करीब 500 मीटर दूर स्थित कोशलपूर रोड पर असंतुलित होकर पलट गया इस हासे में एक की मौत हो गई और तीन लोग घायल हो गए जिने उपचार के लिए सिवल अस्पताल में भरती किया गया जानकारी के नुसार उद्जन जिले के एक ग्राम दावत खेडी निवासी किसी कारिक्रम में शामिल होने आये थे जहां से ये लोग भैंस रोट किसी परीचित से मिलने जा रहे थे दोपर करीब धाई बजित जब ये लोग कौशल पूर रोड पहुँचे तभी इनका वाहन असंतुलित होकर पलट गया वाहन में सवार चारो लोग घायल हो गए हैं जब आसपास के लोगों ने यहां देखा तो उन्होंने डायल हंडिट को सूच ना दी इसी पर पाइलेट मनोहर सींग कॉंस्टिवल जीतिंद पटेल मौके पर पहुँचे और घायलो को लेकर सिवल अस्पताल शुजाल पुर पहुँचे यहां तूफान सींग के उपचार के दोरान मौत हो गई सलसलाई पुलिस ने मर्ग कायम कर मामला जाच में ले लिया है रेलबे इंदोर से पूरे के लिए शनिवार को स्पेशल ट्रेन चलाए जाएगी हर रात 9 बजे इंदोर से रवाना होगी और रविवार दो पहर 3 बच कर 15 मिनिट पर पूरे पहुचेगी वापसी में पूरे इंदोर एक्स्प्रेस पूरे से रात 9 बच कर 30 मिनिट पर चलेगी और सोमबार दो पहर 2 बच कर 30 मिनिट पर इंदोर पहुचेगी बताया जा रहा है कि अन्ने स्पेशल ट्रेनों की तरह इस ट्रेन में भी स्पेशल किराय सिस्टम लागू होगा वहीं इंदोर पूरे स्पेशल क्रेन का नंबर 09304 जबकि पूरे इंदोर स्पेशल क्रेन का नंबर 09303 होगा यह लक्षमी बाई नगर, उज्जैन, रतलाम, गोधरा, बरोधरा, सूरत, बापी, कल्यान और लोना वाला होते हुए पूरे पहुचेगी इंदोर से पूरे जाने में ट्रेन 18 घंटे जबकि पूरे से इंदोर आते समय सत्रा घंटे का समय लेगे सोजालपूर में दीपावली की रौनक बाजार में दिख रही है, वहीं फूलों से दुकाने सच चुकी है मिट्टी के दीपक, गन्य व घरेलू सज्जा के सामान चम कर बिक्री हो रही है लोगों में दीपावली को लेकर भरपूर उस्सा है एवं हर जगा रौनक है और वहीं भारती परंपरा के अनुसार आज रात को सभी लोग अपने घरों में लक्ष्मी माता की पूजा अर्चना करेंगे राजबारा सित महा लक्ष्मी मंदिर 186 वर्ष्डो से शहर के लोगों के बीच आस्था का केंद्र बना हुआ है यहां हर साल दीपावली पर पूजा अर्चना के लिए भक्तो की लंबी कतारे लगती है उनके श्रंगारित स्वरूप के दर्शन के लिए दूर दूर से भक्ता आते हैं और सुक सम्रद्दी के साथ ही वेभव की कामना भी करते है मंदर का निर्मान मलहार राओ हुलकर ने 1832 में करवाया था 1933 में यह मंदर तीन तलवाला था इसका एक बड़ा हिस्सा 1942 में आग की भेट चड़ गया तब इस मंदर को लकड़ी से बनाया गया और चद्दर उसे ठका गया था मंदर से जुड़े लोगों के अनुसार खास की ट्रस्ट द्वारा करीब 10 साल पहले अतिक्रमार हटा कर पुना जिन्नोधार का कारेश शुरू किया गया था जो करीब 3 साल पहले पूरा हो गया था फिल्म ठक्स आफ हिंदुस्ता के रिलिस डेट जैसे जैसे नजदीक आती जा रही है वैसे ही फिल्म का प्रचार तीज होता जा रहा है दिवाली के मौके पर इस फिल्म के दो बड़े ठक्स ने इस तेओहार की बदाईया दी अमिताब बच्चन और आमीर खान ने इस वीडियो जारी करते हुए शुपकामनाई अपने फैंस तक पहुचाई है और इसमें उन्होंने कल रिलीस होने वाले फिल्म को देखने की गुजारिज भी की है फिल्म की शूटिंग से जुड़े कई खुलासों और बड़े पहमाने पर रिलीस किये जाने की खबर के बाद आखिर में कैटरीना कैफ का एक गाना भी रिलीस किया गया है दहकते शोलो और अंगारों से लव्रेज इस गाने में डान्स क्रूप के साथ कैट का अंदास काफी खुबसूरत है सोने में लिप्ती कैटरीना का इस फिल्म में सुरया जान का किरदार है जो आमीर खान के अपोजिट है विजय कृष्ण आचारी के निर्देशन में बनी ठर्क्स ओफ हिंदोस्तान दिवाली के मौके पर आठ नवंबर को रिलीस हो रही है फिल्म में आमीर और मिताप के अलावा कैटरीना कैफ और फातिमा सना शेख भी है